नमस्कार, आठ बज चुके हैं और स्पेशल प्रोग्राम आप इस वक्त देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ निशाद और आइए सीधा खबर रुख करते हैं जहां बीजेपी की नेता यानी कि सीता सोरेन की सुरक्षा पर Jharkhand में सियासी बवाल मचा हुआ है। लोकसभा चुनाव का हवाला देकर रांची जिला प्रशासन ने सीता सोरेन को जेड श्रेणी की सुरक्षा मुहैया कराने में असमर्थता जताई है। सुरक्षा नहीं मिलने की वजह से सीता सोरेन के रांची लौटने का कार्यक्रम जो है वो इसे लेकर स्थगित होना पड़ा, जिसे लेकर अब बीजेपी ने राज्य सरकार पर निशाना साधा है। पहले ये रिपोर्ट देखिए, फिर आगे चर्चा करते हैं।
सीता सोरेन की सुरक्षा पर सियासत, जेड श्रेणी सुरक्षा देने से प्रशासन का इनकार, रांची जिला प्रशासन ने दिया चुनाव का हवाला। सोरेन परिवार की बड़ी बहू और बीजेपी नेता सीता सोरेन की सुरक्षा पर सियासत तेज है। सीता सोरेन को रांची आना था, लेकिन रांची जिला प्रशासन चुनाव का हवाला देते हुए जेड श्रेणी सुरक्षा देने में असमर्थता जाहिर की है। इसको लेकर बीजेपी ने राज्य सरकार पर हमला बोला है।
सरकार का डर इस कदर सर चढ़कर बोल रहा है कि Z Security के लिए जो तमाम इंतजामात करने थे उससे सरकार ने इनकार कर दिया। हमारा मानना है इनको डर लग रहा है कि जब परिवार की मां समान बड़ी बहू आएगी और Jharkhand मुक्ति मोर्चा की असलियत बताएगी तब ये कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं होंगे। इसीलिए ये किसी ना किसी बहाना करके सीता सोरेन जी के दौरे को टालना चाह रहे हैं, पर कितने दिन आप टालेंगे? और आप परिवार की मां समान बड़ी बहू के साथ सुरक्षा के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, ये बेहद आपत्तिजनक। हम चुनाव आयोग से भी मांग करते हैं कि इस मुद्दे पर वो संज्ञान ले, क्योंकि किसी नेता या नेत्री का आप दौरे को सिक्योरिटी के इंतजाम करने से मना करके नहीं टाल सकते।
क्या है जेड श्रेणी सुरक्षा? जेड श्रेणी की सुरक्षा में कुल 33 पदाधिकारी जवान, आवास पर 2 पदाधिकारी, 8 सशस्त्र जवानों की सुरक्षा, 6 पुलिस अधिकारियों और जवान साथ रहेंगे राउंड द क्लॉक. 3 शिफ्ट में स्कॉट, 2 शिफ्ट में वॉचर, 3 प्रशिक्षित चालक। सीता सोरेन को बीजेपी में शामिल होने के बाद केंद्रीय गृह मंत्रालय ने उनकी सुरक्षा बढ़ा दी है। चुनाव आयोग से जेड श्रेणी की सुरक्षा देने की अनुशंसा की है। बीजेपी में शामिल होने के बाद सीता सोरेन पहली बार दिल्ली से रांची आ रही थी, लेकिन जेड श्रेणी की सुरक्षा में जो सुविधाएं राज्य सरकार को देनी है, रांची जिला प्रशासन उसे देने में अपनी असमर्थता जाहिर कर रहा है। लेकिन बीजेपी के आरोप पर जेएमएम ने पलटवार किया है और कहा है कि सीता सोरेन को सुरक्षा देना केंद्रीय गृह मंत्रालय का काम है।
राज्य की का, का कोई मामला ही नहीं बनता है। और जहां तक उनको सुरक्षा की, की बात है, वो Jharkhand मुक्ति मोर्चा की पूर्व विधायक रही हैं, सोरेन परिवार की बहू हैं, उसमें तो कोई सम्मान की बात है, मिलना चाहिए। लेकिन ये भारतीय जनता पार्टी के पास आज कोई मुद्दा नहीं है, तो इन सब मुद्दों पर वो राजनीति कर रही है। हम समझते हैं कि उनको केंद्रीय गृह मंत्रालय से पूछना चाहिए, क्योंकि जेड प्लस का मामला केंद्रीय गृह मंत्रालय का होता है।
तो घोषणा कर देते हैं दिल्ली में बैठकर। लेकिन Jharkhand में क्या रिक्वायरमेंट है? निश्चित तौर पर अगर Jharkhand सरकार को लगेगा तो सरकार मुहैया कराएगी, क्यों नहीं कराएगी? सुरक्षा समिति है, हमारी डीसी है, हमारी एसपी है, वो देखते हैं, आकलन करते हैं, उनको जरूरत है तो सुरक्षा देगी। और हम लोग भाग रहे हैं क्या?
लोकसभा चुनाव नजदीक है, लेकिन सवाल सीता सोरेन की सुरक्षा पर है। सवाल ये कि सीता सोरेन की सुरक्षा पर सियासत क्यों? News11 Bharat के लिए रांची से राकेश के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
और इस पे ज्यादा बातचीत के लिए हमारे सहयोगी राकेश ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ चुके हैं। राकेश का रुख करते, राकेश, जिस तरीके से बीजेपी में नेता जो है सीता सोरेन शामिल हुई हैं, जब से लगातार सुरक्षा की मांग को लेकर हुए अब यहां सियासी जो है सियासत पारा वह चढ़ता हुआ नजर आ रहा है। सुरक्षा पर Jharkhand में सियासी बवाल मचा हुआ है। लोकसभा चुनाव का हवाला देकर हालांकि रांची जिला प्रशासन ने जो सीता सोरेन को जेड श्रेणी की सुरक्षा मुहैया कराने में साफ तौर पर मना कर रही है। कहा जा रहा है कि अभी चुनाव नजदीक है, इस हवाले से अभी सुरक्षा नहीं दी जा सकती है। आखिर सुरक्षा को लेकर इतनी सियासत क्यों राकेश?
देखिए, जब से सीता सोरेन ने Jharkhand मुक्ति मोर्चा का दामन छोड़ा और वो बीजेपी में जब से वो शामिल हुई हैं, तब से आप देखेंगे कि लगातार उनको लेकर Jharkhand में जो सियासी उबाल है वो तेज हो रहा है। ट्विटर वार भी आपने देखा होगा कि कैसे कल्पना सोरेन ने एक पोस्ट किया स्वर्गीय दुर्गा सोरेन को लेकर, और उसके बाद कल्पना माफ कीजिएगा सीता सोरेन की जो बड़ी बेटी है वो वो उसका काउंटर करने ट्विटर पे आ गई। तो ये जो चीजें हैं वो लगातार चल रहा है। और इस बीच जो आज खबरें निकल कर आई, सुबह में ही हमारी बातचीत हुई थी सीता सोरेन से, तो उन्होंने कहा था कि वो तकरीबन एक बजे के आसपास रांची लौटने वाली हैं। हालांकि कुछ ही देर के बाद उनका जो सरकारी आवास है वहां से सूचना आई कि आज का उनका जो रांची लौटने का कार्यक्रम था वो स्थगित हो गया है। और इसके पीछे की जो वजह बताई गई वो ये बताई गई कि राज्य सरकार के तरफ से सुरक्षा मुहैया कराने की बात कही गई थी, लेकिन राज्य सरकार और जिला प्रशासन ने असमर्थता जाहिर करते हुए कहा कि देखिए चुनाव का वक्त है, लिहाजा जेड श्रेणी के अंतर्गत राज्य सरकार का जो दायित्व बनता है सुरक्षा को लेकर, जो उनका अपना प्रोटोकॉल है उस प्रोटोकॉल को राज्य सरकार या जिला प्रशासन फुलफिल नहीं कर सकता। जिसके बाद ये चीजें तय हो गई कि सीता सोरेन जो है वो वापस दिल्ली से रांची नहीं आ रही हैं। पहले ये बताया गया था कि दिल्ली में बीजेपी की ज्वाइनिंग के बाद पहली बार वो रांची पहुंचने वाली है, लेकिन थोड़ी देर के बाद ये जो तस्वीर थी वो साफ हो गई। अब देखिए, इसको लेकर सुबह से ही हाई वोल्टेज ड्रामा जो है आप कह सकती हैं वो चलता रहा। बीजेपी के जो प्रवक्ता हैं वो मीडिया के सामने आए और उन्होंने कहा कि सर, राज्य सरकार जो है वो डर रही है सीता सोरेन से, खासतौर पर Jharkhand मुक्ति मोर्चा को डर लग रहा है, इसलिए उनकी सुरक्षा से ये खिलवाड़ किया जा रहा है।
जी
दूसरी तरफ अगर आप Jharkhand मुक्ति मोर्चा की बात करें, कांग्रेस की बात करें, तो उनका साफ तौर पर कहना था कि जेड जो सिक्योरिटी होती है वो केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन आता है, लिहाजा जो सिक्योरिटी होगा वो केंद्रीय गृह मंत्रालय को अलॉट करना है, राज्य सरकार की इसमें भूमिका बहुत हो नहीं जाती है।
जी।
लेकिन राज्य को अपने स्तर से भी सुरक्षा देना होता है। जेड श्रेणी के अंतर्गत जो राज्य का जो जिम्मा होता है, राज्य सरकार अपने हिस्से का उनके प्रोटोकॉल के अनुसार जो सुरक्षा उनको मुहैया कराना होता है वो राज्य सरकार के जिम्मे होता है। तो उसमें राज्य सरकार ने अपने असमर्थता जाहिर की और दूसरी तरफ इसको लेकर सुबह से देर शाम तक आप कह सकती हैं पॉलिटिकल जो डायलॉग्स थे वो चलते रहे, सियासी सरगर्मी सीता सोरेन के सुरक्षा को लेकर चलता रहा और ये भी बीजेपी का आरोप रहा कि सीता सोरेन के सुरक्षा से राज्य सरकार जो है वो खिलवाड़ कर रही है, उनको आ, आ, जो है वो सुरक्षा मुहैया कराना चाहिए था, लेकिन सरकार ने डिनाई कर दिया। जी।
लेकिन राकेश, एक बड़ा सवाल ये भी उठता है कि जिस तरीके से सीता सोरेन को यहाँ पर जिला प्रशासन की तरफ से साफ तौर पे कहा गया कि चुनाव के मद्देनजर अभी जो है सुरक्षा को लेकर चेंज नहीं किया जा सकता है, अभी जिस तरीके से केंद्र सरकार ने जेड श्रेणी की सुरक्षा सीता सोरेन को मुहैया करा, कराया गया, लेकिन साफ तौर पर जिला प्रशासन की तरफ से अभी मनाही है। लेकिन एक बड़ा सवाल जहन में यह आता है राकेश, आखिर डर किस बात को सीता सोरेन को कि, किस वजह से क्या डर है कि सुरक्षा का यहाँ पर इतना हवाला जो है तूल पकड़ता हुआ जा रहा है, सुरक्षा को लेकर हुए राजनीति गर्माती जा रही है, किससे आखिर डर है?
नहीं देखिए, जो जानकारी है, देखिए केंद्र सरकार ने जरूर अनुशंसा किया है, लेकिन केंद्र से कोई चिट्ठी इस बाबत राज्य सरकार को अभी तक मिली नहीं है। तो ये भी एक बड़ी वजह है, क्योंकि जब तक चिट्ठी केंद्र से नहीं मिल जाता है तो सरकार अपने स्तर से उस प्रोटोकॉल के तहत सुरक्षा कैसे मुहैया कराएगी, ये भी एक बड़ा सवाल है। हालांकि ये तकनीकी पहलू है, लेकिन न्यूज़ 11 के पास जो जानकारी है कि केंद्र सरकार से कोई चिट्ठी इस बाबत राज्य सरकार को अभी तक मिली नहीं है। जिस बात का आप जिक्र कर रही हैं कि आखिर सीता सोरेन को किससे डर लग रहा है, देखिए डर की कोई बात नहीं है, वो यहीं की है, संथाल से आती है और सोरेन परिवार की बड़ी बहू हैं और लंबे समय से वो Jharkhand मुक्ति मोर्चा की सियासत करते रही हैं, तीन बार की वो विधायक रही हैं। तो ऐसे में अपने ही लोगों से उनको डर की डरने की कोई ज़रूरत नहीं है और ऐसा कोई मसला है भी नहीं। लेकिन देखिए लोकसभा का चुनाव है और चुनाव से पहले इस तरह की चीज़ें जो है उसको बीजेपी आगे कर कर आप इसे इस तरीके से कह सकते हैं कि एक राजनीतिक स्टंट देने की कोशिश की जा रही है और ये राजनीतिक स्टंट से बहुत ज्यादा कुछ है भी नहीं, क्योंकि सीता सोरेन को निजी तौर पर किसी से खतरा है नहीं और इस तरह की बातें सीता सोरेन के तरफ से आज से पहले कभी भी राज्य सरकार के समक्ष हो या जिला प्रशासन को समक्ष हो, इस तरह की बातें नहीं कही गई कि उनको किसी से खतरा है, उनको अतिरिक्त सुरक्षा दी जाए। अब चूंकि उनको जेड श्रेणी की सुरक्षा केंद्र सरकार ने अनुशंसा कर दिया है, तो ऐसे में राज्य सरकार का अपना दायित्व बनता है कि उसके मद्देनजर उनको सुरक्षा मुहैया कराई जाए। लेकिन अभी तक चूंकि चिट्ठी टेक्निकली रूप से राज्य सरकार को मिला नहीं है, लेकिन ये जरूर है कि उनके जो निजी पीएस है उन्होंने पुलिस के कई बड़े अधिकारियों से इस बाबत संपर्क किया था कि देखिए वो आ रही हैं, उनको जेड श्रेणी की सुरक्षा केंद्र सरकार ने मुहैया कराया है, ऐसे में जिला प्रशासन को उनकी सुरक्षा का इंतजाम करना चाहिए।
जी।
लेकिन जिला प्रशासन की तरफ से यह कहा गया चुनाव का वक्त है, हम उस प्रोटोकॉल के तहत उस भारी भरकम सुरक्षा मुहैया नहीं करा सकते हैं। आपको भी जानकारी होगा निशत कि जो जेड श्रेणी की सुरक्षा होती है उसमें लगभग 33 से ज्यादा सुरक्षाकर्मी जो है उनकी मौजूदगी होती है।
जी।
तो ये तमाम चीजें हैं। अब इस पर लगातार जो सियासत है वो जारी है। अब देखना होगा कि ये सियासत थमता है या इसी तरीके से सियासी वार जारी रहने वाला है।
बिल्कुल राकेश, अब बहरहाल ये देखना होगा कि ये सियासी जो जंग है वो कब थमता है। हालाँकि हमने देखा था राकेश, जब 19 मार्च को जिस तरीके से सीता सोरेन ने जेएमएम का साथ छोड़कर बीजेपी में वो शामिल हुई थी और राज्य सरकार ने उन्हें पहले से ही वाई श्रेणी की सुरक्षा दी थी, लेकिन केंद्र सरकार ने इतनी जल्दी फौरी तौर पर उन्हें जेड श्रेणी की सुरक्षा दे दी और बीजेपी इसे अब भी बड़ा मुद्दा बता रही है।
देखिए, मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही जिक्र किया कि ये चुनाव का वक्त है और चुनाव में इस तरह के मुद्दे को बीजेपी जो है वो हाइप देने की कोशिश करती रही है। ये उसी नज़रिए से इसको देखने की ज़रूरत है। एक मुद्दा ज़रूर है और जेएमएम को भी यह लगता है कि ये पूरा जो मसला है ये केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय के अधीन आता है। ऐसे में राज्य सरकार की बहुत भूमिका रह नहीं जाती है। बीजेपी बेवजह इन चीज़ों को तूल दे रही है और इसको सियासी माइलेज देने की कोशिश की जा रही है। अब देखना होगा कि ये चीज़ें यहीं रुकती हैं या फिर आ, इसकी जो सरगर्मी है, इसकी जो सियासी तपिश है वो आगे भी महसूस की जाएगी। अब ये भी चीज़ें अभी साफ नहीं हो पाई हैं कि सीता सोरेन कल लौटेंगी या फिर होली के बाद लौटेंगी, और जब वो लौटती हैं तो क्या जो प्रोटोकॉल के तहत उनको जो राज्य सरकार सुरक्षा मुहैया कराने का जो जिम्मा राज्य सरकार का है वो सुरक्षा उनको मिलता है कि नहीं मिलता है आगे। तो कई सारी चीजें हैं और तब तक आप देखेंगे कि इस पर इसी तरीके से सियासी जो है तपिश जो है वो आपको बढ़ता हुआ महसूस नजर आता रहेगा।
बिल्कुल राकेश, अब बहरहाल देखना होगा कि जिस तरीके से अब सुरक्षा को लेकर ये जो मामला तूल पकड़ता जा रहा है, देखना होगा कि वाकई सीता सोरेन जो है Jharkhand की धरती पर कब आती हैं, क्योंकि इंतजार तो बेशक कार्यकर्ता जो है वो करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन एक सवाल जहन में ये भी आ रहा है कि सीता सोरेन कहीं ऐसा तो नहीं कि खुद को स्थापित करने की उनकी ये कोशिश जो है वो देखी जा रही है।
नहीं, देखिए, जो बीजेपी का एलिगेशन है, जो बीजेपी ने आरोप लगाया है, बीजेपी को लगता है कि देखिए सीता सोरेन अगर वो रांची आती हैं, क्योंकि दिल्ली में वो बहुत वहां के मीडिया से बहुत फ्रेंडली नहीं रही हैं वो, लेकिन Jharkhand की मीडिया से वो फ्रेंडली है। ऐसे में जब वो बीजेपी का दामन थाम चुकी है तो उनके पास बहुत कुछ कहने के लिए राज्य सरकार को लेकर भी है और सोरेन परिवार को लेकर भी है। तो इस बात से कहीं ना कहीं जो जेएमएम है या मौजूदा जो सरकार है उनको घबराहट महसूस हो रही है। हालांकि ये बीजेपी का आरोप है और बीजेपी को इसी बात को लेकर बीजेपी ये कह रही है कि आ, सरकार जो है वो जानबूझकर नहीं चाहती कि सीता सोरेन लौटे और ये जो बातें हैं जो अब तक सीता सोरेन ने दबा कर रखा था, वो टीस जो उनके जहन में अब भी है सोरेन परिवार को लेकर या राज्य सरकार की भूमिका को लेकर, वो तमाम चीजें कहीं वो मीडिया से शेयर ना कर ले, वो चीजें जो अब तक अंदर थी वो चीजें पब्लिक डोमेन में ना आ जाए, तो इस बात का कहीं ना कहीं डर सता रहा है।
जी।
और यही वजह है कि बीजेपी इस मामले को लेकर बेहद आक्रामक है। लगातार बीजेपी के जो नेता हैं वो अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं इस विषय पर।
चलिए राकेश, अब देखना होगा कि सीता सोरेन कब यहाँ रांची पहुंचती है और कब उनको यहाँ राज्य सरकार जो है जेड श्रेणी की सुरक्षा मुहैया कराती है, ये देखने वाली बात होगी। तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आगे भी आपसे जानकारी हासिल करती रहूंगी।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।